Ganpati Bappa का सबसे प्रिय लड्डू की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, वो भी perfect measurement and tips and tricks के साथ। अगर पहली बार बना रहे हैं तब भी परफेक्ट बनने वाली है। Hello friends and welcome back to my channel. चलिए बूंदी के लड्डू आज हम बनाने जा रहे हैं परफेक्ट मेजरमेंट के साथ। तो इसे बनाने के लिए आप कोई भी कप ले ले, उसके अकॉर्डिंगली ही सारे मेजरमेंट ले लीजिएगा। महीन बेसन जो हमें अक्सर ग्रॉसरी शॉप में मिलता है, बस वही बेसन लिया है। और बेसन जब भी आप कप के अकॉर्डिंग ले, आप हमेशा दबा के ले। ये देखिए इस तरह से आपको दबाना है, अच्छी तरह से दबा के बाद में ही लीजिएगा। तो ये एक कप हो गया। तो यहाँ मैं वन एंड हाफ कप बेसन ले रही हूँ, यानी डेढ़ कप के आसपास मैं बेसन ले रही हूँ। और कोई भी कप लेंगे ना, यही मेजरमेंट आप लीजिएगा, परफेक्ट आपकी बूंदियाँ बनेगी। फिर इससे आप नाश्ता वगैरह भी बना सकते हैं। तो डेढ़ कप मैंने बेसन ले लिया है और सेम उसी कप से मैंने यहाँ एक कप पानी ले लिया है। थोड़ा थोड़ा करके मैं पानी डालती जाऊंगी। इसमें पानी का मेजरमेंट बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर ये बैटर पतला हो गया तो आपकी बूंदियाँ गोल गोल नहीं बनेगी। अगर मोटा रह गया यानी कि थिक रह गया बैटर तो ये शुगर सिरप सोक नहीं करेगी। तो इसलिए इसका परफेक्ट बैटर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करती जा रही हूँ, एक साथ नहीं डालेगा, अदरवाइज़ लम्स पड़ जाएंगे। थोड़ा थोड़ा डालिएगा और लम्प फ्री हमें बैटर चाहिए। स्टेप बाय स्टेप आपको बताती जा रही हूँ, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा। और कौन से शहर से आप ये वीडियो देख रहे हैं ये भी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो देखिए ये हमारे जो बैटर है बन के रेडी है। आपने नोटिस किया, एक तो इसकी धार जब मैं उठा रही हूँ तो पूरा अंदर मिल जा रहा है, और दूसरे ये देखिए छोटे छोटे बूंद यहाँ बन रहे हैं लास्ट में। तो ऐसे बूंद बनने चाहिए तभी बूंदी आपकी गोल गोल बनेगी। अब इस बैटर में हम डालेंगे फूड कलर। थोड़ा सा फूड कलर मैं यहाँ डाल रही हूँ, या आप हल्दी भी डाल सकते हैं। और बेकिंग सोडा हम ऐड करेंगे, बस इतना सा, एक चुटकी आपको बेकिंग सोडा ऐड करना है। इससे आपकी बूंदी परफेक्ट क्रिस्पी बनेगी, इसलिए हम यहाँ बेकिंग सोडा ऐड कर रहे हैं। अगर आपको बेकिंग सोडा ऐड नहीं करना है तो आप चार से पाँच मिनट के लिए एक ही डायरेक्शन में इसे फेंटिएगा। इस बैटर को बनाने के लिए तीन चौथाई कप पानी का यूज़ हुआ है। पानी की क्वांटिटी डिपेंड कर सकती है आपके बेसन की क्वालिटी के ऊपर, थोड़ा सा इधर उधर होगा, बट जो मैंने आपको रेशियो बताया वो एकदम परफेक्ट है। अब एक दूसरे बर्तन में दो कप मैंने शुगर ले लिया है, दो कप से थोड़ा सा कम लिया है, तो शुगर की क्वांटिटी आप आपके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने शुगर दो कप में दो चम्मच कम लिया है, तो उतना ही मैं पानी लूँगी, यानी इक्वल क्वांटिटी आपको शुगर और पानी का रखना है, ये याद रखिएगा। परफेक्ट आपका शुगर सिरप बनेगा और परफेक्ट क्वांटिटी बनेगी इतने बेसन के लिए।
अब चलिए यहाँ मैंने ले लिया है वाटरमेलन सीड्स और मेलन सीड्स। तो ये दोनों ही सीड्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है लड्डू के लिए, बट इसे हम डायरेक्टली यूज़ नहीं करेंगे। ऑलवेज़ इसे लो फ्लेम पे अच्छी तरह से रोस्ट करें। जब इसे रोस्ट करेंगे ना, ये हल्के से फूल भी जाएंगे और चटकने लगेंगे, तब आप समझ लीजिएगा कि ये हो गए। इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं करिएगा, तुरंत ही इसको है ना एक बोल में निकाल लें। और मस्क मेलन सीड्स भी यानी खरबूजे के बीज को भी मैं इसी तरह से कर लूँगी। और मैं गैस बंद कर लेती हूँ क्योंकि पैन गर्म है, इसे में ये सिक जाएंगे। ये देखिए, और ये भी हो चुके हैं रोस्ट। चलिए इसे भी निकाल लेती हूँ। और ये मैंने यहाँ तेल भी गरम करने रख दिया है बूंदी फ्राई करने के लिए। तो ये देखिए ये अच्छी तरह से फूल गए हैं, आप देख सकते हैं सीड्स को। इसे ठंडा होने देते हैं। अब चलिए बैटर ले लेते हैं और अब इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट डालेंगे। तो आप एक चम्मच ले लें, जो घर पे चम्मच होती है बस वही चम्मच ले लेना है। और जो तेल हमने गर्म करके रखा था उसी में से एक चम्मच तेल आप इस बैटर में डाल दें। ऐसा करने से आपकी बूंदियाँ एकदम परफेक्ट बनेगी, एकदम मार्केट जैसे बनेगी। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और ये नोटिस कर ले इस टाइप की बूंद होनी चाहिए। जब वो हम उठाएं तो पूरा बैटर एक साथ मिल जाना चाहिए। और इसे मैं बनाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ झारा, जो हमारे घर पे होता ही है। बस ये झारा से आप आराम से बूंदियाँ बना सकते हैं, इसके लिए कोई स्पेशल आपको लेने की ज़रूरत नहीं है बर्तन। अब इसे फ्राई करने के लिए सुपर हॉट ऑयल चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है। अगर लो हॉट ऑयल होगा तो आपकी बूंदियाँ तेल पी लेगी, परफेक्ट राउंड भी नहीं बनेगी। इसलिए सुपर हॉट ऑयल चाहिए इसे फ्राई करने के लिए और मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही इसे फ्राई करना है आपको। तो ये देखिए मैं पहले टेस्ट करके देख रही हूँ। ये देखिए जैसे हम डाल रहे हैं तुरंत ही ऊपर गोल गोल बूंदियाँ बन के रेडी हो रही है। बस ऐसा ही हमें ऑयल चाहिए फ्राई करने के लिए। चलिए इसे निकाल लेती हूँ और अब हम बूंदियों को फ्राई कर लेते हैं। बूंदी फ्राई बहुत झटपट हो जाती है फ्रेंड्स। तो बैटर ले ले और इसे अच्छी तरह से मिला ले। और ये हमारा झारा जो फ्राई करने वाला होता है बस वही ले लिया है मैंने। मीडियम मैंने यहाँ फ्लेम रख लिया है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा गर्माहट लगती है, बट ऑयल हॉट ही है फ्रेंड्स। तो इस तरह से आपको थोड़ा थोड़ा करके बैटर डालना है। ये देखिए बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करिएगा और हिलाइएगा भी नहीं, ये अपने आप गिरेगी। इस टाइप की कंसिस्टेंसी का बैटर अगर आपने बना लिया तो आपकी बूंदी एकदम परफेक्ट गोल गोल नीचे बनती जाएगी। अगर आपने बैटर डालते समय या बूंदी बनाते समय आपने झारे को हिला लिया तो आपकी बूंदी है ना परफेक्ट गोल नहीं बनेगी, उसमें चोटियाँ आ जाएगी, यानी लंबी लंबी बूंदी बनेगी। तो इस बात का भी ध्यान दें। और बूंदी को आप डालने के बाद एक से डेढ़ मिनट और फ्राई करें इस तरह से और लगातार चलाते हुए। तो देखिए हमारी जो बूंदी है गोल गोल परफेक्ट बूंदी जैसे हलवाई जैसे बनाते हैं वैसे ही बनके रेडी है। अब मेरा ये तेल वाला झारा है ना, काफ़ी बड़े इसमें ये छेद है, तो छोटी छोटी बूंदी नहीं आ पा रही थी, तो मैंने चाय की छन्नी का यहाँ यूज़ किया है। इसे ज़रूर निकाल ले, थोड़ी भी बूंदी अंदर नहीं रहने दीजिएगा, अदरवाइज़ वो ज़्यादा जलती जाएगी और फिर दूसरी बूंदी को भी ख़राब कर देगी। अब दूसरी बार जब आप बूंदियाँ बनाने वाले हो तो झारे को अच्छी तरह से साफ़ करें, आगे से भी और पीछे से भी, और इसके बाद आप बूंदियाँ बनाएं ताकि परफेक्ट शेप इसका मेंटेन रहे। और तीन बार जब आपने बना लिया उसके बाद चौथी बार बनाने से पहले एक बार ज़रूर वॉश कर ले, अच्छी तरह से सुखा ले कपड़े से पोंछ के, और बाद में बूंदियाँ बनाएं। 15 टू 20 सेंटीमीटर दूर रखें आप ये ऑयल से, यानी इतना ऊपर रखें आपका झारा, और धीरे धीरे बैटर डालें। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आपने बहुत ज़्यादा एक साथ स्पीड में बैटर डाल दिया तभी भी आपकी बूंदियाँ गोल गोल नहीं बनेगी, तो इस बात का ध्यान दें। और ऑयल अच्छा गर्म होना चाहिए, छोटी छोटी बूंदियों को भी आप निकाल लें, बिल्कुल भी अंदर बूंदी नहीं रहनी चाहिए। और बैटर को अच्छी तरह से मिलाने के बाद ही आप बूंदी को डालें, क्योंकि नीचे बैठ जाता है बेसन, इसलिए बैटर को अच्छी तरह से मिला लें और अच्छी गोल गोल बूंदियाँ आप इस तरह से बना लें। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, मेरी सारी बूंदी बनके रेडी है, एकदम गोल गोल परफेक्ट बनी है, क्रिस्पी बनी है। तो अगर आप नाश्ता नमकीन भी बना रहे हैं तो इसी टाइप से बनाना है, बस उसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दीजिएगा और बाद में आपको जैसे भी इसको बनाना है वैसे आप बना सकते हैं। चलिए, मैंने यहाँ शुगर सिरप भी गर्म करने रख दिया है। जैसे ही ये हल्का सा गर्म हो जाता है हम इसमें ऐड कर देंगे केसर। तो केसर अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें डाल सकते हैं फूड कलर, बट केसर से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। साथ ही में मैं इसमें थोड़ा सा फूड कलर भी डाल रही हूँ वो अच्छा रंग के लिए, ये टोटली ऑप्शनल है। इसके साथ इसमें डाल रही हूँ इलायची पाउडर और थोड़ा सा जायफल का पाउडर। हमें यहाँ तार की चाशनी नहीं चाहिए, हमें जैसे गुलाब जामुन के लिए बनाते हैं चिपचिपी चाशनी, बस ऐसी ही चाशनी हमें चाहिए इसके लिए। तो गैस को बंद कर लेंगे और चलिए अब इसमें डालेंगे एक Secret इंग्रेडिएंट जिससे हमारे लड्डू एकदम हलवाई स्टाइल लगेंगे और मॉइस्ट बनेंगे। तो इसके लिए आपको डालना है एक चम्मच देसी घी, क्योंकि बूंदी हमने तेल में फ्राई करी थी तो तेल का स्वाद हट जाएगा। जब आप इस तरह से एक चम्मच देसी घी डालेंगे तो देसी घी वाले ये लड्डू बनेंगे। तो यहाँ बूंदियों को अब मैं ऐड कर रही हूँ सिरप में। याद ये रखें कि गैस ऑफ है और आपको डालना है। अगर आप ऑन करके ये सारा प्रोसेस करेंगे तो ज़्यादा सिरप पक जाएगा, फिर super soft mouth melting laddu नहीं बनेंगे, तार वाली चाशनी बन जाएगी। जब आपने अच्छी तरह से मिला लिया फिर गैस को ऑन कर लें और कवर करके लो फ्लेम पर तीन मिनट के लिए इसे होने दें। तीन मिनट बाद चले चेक करते हैं तो देखिए बूंदी ऑलमोस्ट सारा सिरप पी चुकी है। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, पहले कितना पतला था और अब देखिए ये एकदम परफेक्ट हो चुका है। तो बस इसी पॉइंट ऑफ टाइम पे अब आपको एक बार इसे मिला लेना है, हल्के हल्के से ही मिलाइएगा और गैस को ऑफ कर लेते हैं और इसे कवर करके 20 मिनट के लिए छोड़ देते हैं ताकि सारा सिरप जो भी थोड़ा बहुत अभी है वो भी सारा बूंदी पी ले और हल्की सी ठंडी भी हो जाए और काम करने के लिए आसान हो जाए। तो यहाँ 25 से 30 मिनट हो चुके हैं और चलिए फटाफट से अब चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए शुगर सिरप पूरा गायब हो चुका है, बूंदियाँ एकदम अच्छी तरह से फूल चुकी है, अच्छा शुगर सिरप पी लिया है। तो ये परफेक्ट मेजरमेंट मैंने आपसे शेयर किया है। ये देख सकते हैं एकदम रसीली हमारी बूंदी बनके रेडी है। अब चलिए इसमें डाल देते हैं हम मेलन सीड्स। दोनों ही डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लुकिंग भी अच्छी आती है। साथ ही में पिस्ता भी ऐड कर रही हूँ मैं इसमें। और चलिए इसे मिला लेते हैं। अब एक ही साइज़ के लड्डू बनाने के लिए मैं हमेशा चमचा या चम्मच कुछ भी यूज़ करती हूँ जिससे एक ही साइज़ के मेरे लड्डू बने। तो इस तरह से ले ले। और अब आपको हाथ पे घी वगैरह कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है, परफेक्ट आपके लड्डू बन जाएंगे। एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, जब भी आप लड्डू बनाएं बहुत ज़्यादा दबाएं नहीं, हल्के हल्के से दबाकर आप इसके लड्डू बनाएं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे मोतियों जैसे बूंदी के लड्डू बनके रेडी हैं जो गणेश जी को बहुत ज़्यादा प्रिय हैं। हल्के हल्के से दबाएं, ऊपर से थोड़े मेलन सीड्स और पिस्ता लगाएं, इसे सजाएं और रेडी है हमारे बूंदी के लड्डू। तो देखते ही बनाने का मन हुआ कि नहीं और मुंह में पानी आया कि नहीं, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और कैसी लगी ये रेसिपी इसके लिए भी आप ज़रूर कमेंट करिएगा। आप आगे मेरे चैनल पे कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं इसके लिए भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो ऊपर से मैंने थोड़ा सा सिल्वर वर्क और रोज़ पेटल लगा दिए हैं, तो लग रहे हैं ना एकदम हलवाई style laddu, super soft mouth melting ये लड्डू बने हैं। तो घर पे बनाए परफेक्ट मेजरमेंट के साथ ये बूंदी के लड्डू, और मुझे आपके फीडबैक देना ना भूले। तो घर पे बनाए मिठाई और सारे त्यौहार को आप एंजॉय करें और मेरे तरफ से आप सभी को गणेश उत्सव की ढेरों शुभकामनाएं।